नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस क्लास में हम UP Special के बारे में पढ़ेंगे। UP Special में आपके कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं अगर UP Special से, तो आपको इसी क्लास से मिल जाएंगे। आपको अन्य कोई क्लास देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी क्लास में सारे टॉपिक, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, उन सभी टॉपिक को कवर किया जाएगा। कोशिश ये रहेगी कि इसी क्लास से आपके सारे क्वेश्चन मिल जाएँ, फंस जाएँ, ये हमारी कोशिश रहेगी। map के माध्यम से कंप्लीट UP Special के बारे में हम पढ़ेंगे, सारी चीज़ सारी चीज़ों को हम समझेंगे, कुछ फैक्ट के बारे में जानेंगे, कुछ फैक्ट को हम ऐसे ही ओरली बोलेंगे, आप लोग नोट करिएगा, कहीं पर कोई नोट्स बना लीजिए, वहाँ पर नोट्स करिएगा। बाकी आपको इस पीडीएफ मिल जाएगी, इसकी जो भी पीडीएफ बनेगी वो आपको मिल जाएगी। जो भी यहाँ पर हम नोट कराएंगे वो सभी की पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। कहाँ पे कराई जाएगी उसके बारे में भी हम डिटेल से जानेंगे। बाकी फ़िलहाल में अन्य सभी जानकारी के लिए आप हमारे एप्लीकेशन एग्जाम वेब को डाउनलोड कर लीजिए। पीडीएफ भी आपको लगभग यहीं पर मिल जाएंगी सारी, और इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आपको वहीं पर मिल जाएगी, प्रोवाइड करा दी जाएगी। चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास में सबसे पहले हमें UP Special में कुछ यूपी के यानी उत्तर प्रदेश के कुछ सामान्य परिचय के बारे में जानना होगा। सामान्य परिचय में हम क्या-क्या चीज़ें जानेंगे। अगर सामान्य परिचय की बात की जाए तो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है। यानी हम उत्तर प्रदेश के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो टोटल जानकारी हम उत्तर प्रदेश के बारे में ही पढ़ेंगे। अगर कोई स्पेसिफिक स्टेट के बारे में अगर हमें कुछ बताना होगा तो मैं बता दूंगा आपको, तो वहाँ पर मैं आपको उस स्टेट का नाम लूँगा। अदरवाइज जो भी इंफॉर्मेशन है वो हम उत्तर प्रदेश के बारे में ही पढ़ेंगे, तो हम बार-बार उत्तर प्रदेश का नाम नहीं लेंगे, जिससे आपको एक ही बार एक ही शब्द बार-बार सुनने को नहीं मिलेगा। देखिए, क्षेत्रफल की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो कितना है? क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है। भारत के क्षेत्रफल की बात की जाए कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, भारत का क्षेत्रफल, तो भारत का क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। कितना है? बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? तो सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल से कितने प्रतिशत है? सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है भारत में। पहला स्थान किसका है? पहला स्थान है राजस्थान का। पहला स्थान किसका है? राजस्थान का है। जबकि दूसरा स्थान किसका है? मध्य प्रदेश का है। दूसरा स्थान मध्य प्रदेश का है और तीसरा स्थान महाराष्ट्र का है।
तीसरा स्थान किसका है? महाराष्ट्र का तीसरा स्थान है। चौथा स्थान उत्तर प्रदेश का है। चौथा स्थान किसका है? उत्तर प्रदेश का है क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो ये चीज़ भी आप लोग नोट करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं, तो ये चीज़ आप लोग जरूर नोट करिएगा। इसके बाद में यहाँ से अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का कुल अक्षांशीय विस्तार कितना है, उत्तर प्रदेश का अगर अक्षांशीय विस्तार की बात की जाए, अक्षांशीय विस्तार यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसीलिए मैं बता रहा हूँ आपको अक्षांशीय विस्तार उत्तर प्रदेश का। तो अक्षांशीय विस्तार कितना है? सात डिग्री छत्तीस मिनट। और देशांतरीय विस्तार कितना है सर? देशांतरीय विस्तार भी बता दीजिए। देशांतरीय विस्तार, तो देशांतरीय विस्तार है सात डिग्री जीरो नौ मिनट, ये इसका देशांतरीय विस्तार है। इसके बाद में अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि सर उत्तर प्रदेश का जो पूर्वी जिला है वो कौन सा है, तो पूर्वी जिला map में देखिए, map में समझने का प्रयत्न करेंगे। ये आपको दिख रहा होगा बलिया, बलिया दिख रहा है। ये कौन सा जिला है? उत्तर प्रदेश का पूर्वी जिला है। कौन सा जिला है? पूर्वी। और ये जो आपको जिला दिख रहा है ये वाला, ये कौन सा जिला है? सोनभद्र या रॉबर्ट्सगंज भी कह लीजिए। तो ये कौन सा है? उत्तर प्रदेश का दक्षिणी जिला है। ये कौन सा जिला है? दक्षिणी जिला है। ये जिला है कौन सा? सोनभद्र है। सोनभद्र जिला है, वो कौन सा है? दक्षिणी जिला है। ये जो आपको जिला दिख रहा होगा ये, ये कौन सा? शामली जिला है। ये उत्तर प्रदेश का पश्चिमी जिला है। कौन सा जिला है? पश्चिमी। और ये जो आपको दिख रहा होगा सहारनपुर, ये उत्तर प्रदेश का पूर्वी, सॉरी उत्तरी जिला है। कौन सा जिला है? उत्तरी जिला है उत्तर प्रदेश का। अब इसको हम एक डायग्राम की मदद से समझते हैं। तो ये आपने कैंपस देखा होगा, इस तरीके का होता है। तो ये जो होता है वो नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, इधर वेस्ट होता है। अगर यहीं पर क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए कि सर उत्तरी जिला कौन सा होगा, उत्तरी जिला कौन सा होगा, तो बताइएगा सर सहारनपुर होगा। कौन सा हो जाएगा? सहारनपुर हो जाएगा। अगर पूछा जाए पूर्वी जिला कौन सा होगा सर, तो बताइएगा सर बलिया होगा पूर्वी जिला। दक्षिणी जिला कौन सा हो जाएगा? सोनभद्र हो जाएगा। दक्षिणी जिला कौन सा हो जाएगा? सोनभद्र दक्षिणी जिला हो जाएगा। इसके बाद में पश्चिमी जिला कौन सा हो जाएगा? शामली पश्चिमी जिला हो जाएगा, शामली। तो चार जिला हैं, सहारनपुर, बलिया, सोनभद्र और शामली, जो कि उत्तर, पूरब, दक्षिण, पश्चिम चारों क्रमशः क्रमवार जिला हैं। इसके बाद में अगर यहाँ से क्वेश्चन ये बनता है, क्या बनता है कि पूरब से तक, पूरब से पश्चिम, पूरब से पश्चिम की लंबाई कितनी है, तो बताइएगा सर 650 किलोमीटर है। कितनी है? 650 किलोमीटर। यानी जो यहाँ से पूरब पश्चिम से।
और ये जो लंबाई आपको पूछी गई, ये लंबाई कितनी है उत्तर प्रदेश की, तो ये बताइएगा सर 650 किलोमीटर है। कितनी है? 650 किलोमीटर। और यहीं पे अगर बात की जाए कि जो उत्तर से इस जगह से जो दक्षिण की जगह है, ये जो दक्षिण की जगह है, ये ये जो चौ-, लम-, चौड़ाई है, यानी ये जो प्रदेश की चौड़ाई है वो कितनी है? प्रदेश की चौड़ाई कितनी है? 240 किलोमीटर। कितनी बताइएगा सर? 240 किलोमीटर प्रदेश की चौड़ाई है। लंबाई कितनी है? अगर उत्तर प्रदेश के किसकी बात कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश के लंबाई की बात की जाए तो 650 किलोमीटर उत्तर प्रदेश की लंबाई है। चौड़ाई की अगर बात की जाए तो 240 किलोमीटर उत्तर प्रदेश की चौड़ाई है। लंबाई को किस तरीके से? पूरब से पश्चिम, शॉर्ट में ही लिख देंगे, पूरब से पश्चिम। और चौड़ाई को किससे? उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, ये चौड़ाई हो जाएगी। तो उत्तर प्रदेश के बारे में ये कुछ सामान्य परिचय था। इसके बाद में उत्तर प्रदेश का अगर हम पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का अपना स्थापना दिवस कब मनाता है, उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस कब मनाता है, स्थापना दिवस, तो स्थापना दिवस बताएंगे सर, उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस 24 जनवरी को मनाता है। कब मनाता है उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस? 24 जनवरी को मनाता है। क्यों? क्योंकि 24 जनवरी 1950 को, 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश की स्थापना की गई है। उत्तर प्रदेश स्थापित किया गया था। कब किया गया था? 24 जनवरी 1950 को। इसके बाद में क्वेश्चन पूछा जाए उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? उत्तर प्रदेश का यहाँ पर कुछ हम राजकीय चिन्ह, वृक्ष, पुष्प वगैरह इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी ले लेते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो अगर क्वेश्चन क्या पूछा जाए कि राजकीय वृक्ष क्या है, तो वृक्ष बताएंगे अशोक, या क्या कौन सा बताएंगे? सीता अशोक बताएंगे। इसके बाद में अगर पशु पूछा जाए कि सर पशु भी बता दीजिए, तो पशु बताएंगे बारह सिंगा। कौन सा पशु है? बारह सिंगा है। अगर भाषा पूछ ली जाए उत्तर प्रदेश की भाषा कौन सी है, तो बताएंगे सर हिंदी है, और कौन सी है? और उर्दू है। और कौन सी है? उर्दू है। अगर पक्षी पूछ लिया जाए कि पक्षी भी बता ही दीजिए सर, तो बताएंगे सारस, या फिर इसी को हम क्रौंच भी कहते हैं। सारस को ही क्या कहते हैं? क्रौंच कहते हैं। अगर पुष्प पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का पुष्प कौन सा है, तो आप लोग बताएंगे पलाश। पलाश है जो उत्तर प्रदेश का पुष्प है, राजकीय पुष्प है पलाश।
इसके बाद में उत्तर प्रदेश में हम कुछ और समग्र अध्ययन करते हैं, जैसे कि जैसे कि क्या अध्ययन करेंगे, इसमें हम देखेंगे उत्तर प्रदेश में मंडल कितने हैं। उत्तर प्रदेश में अठारह मंडल हैं, अठारह मंडल हैं। अगर जनपद पूछे जाएं, जनपद कितने हैं? पचहत्तर जनपद हैं, पचहत्तर जनपद। तहसील कितनी हो जाएंगी? तहसील, तहसील हैं तीन सौ इक्यावन। नगर समूह कितने हैं? नगर समूह, नगर समूह यहाँ पर है नौ सौ पंद्रह। नगर निगम, नगर निगम, नगर निगम कितने हैं? सत्रह। नगर पालिका परिषद, नगर पालिका परिषद ये कितने हैं यहाँ पर? नगर पालिका परिषद हैं एक सौ अट्ठानवे। विकास खंड, विकास खंड कितने हैं यहाँ पर? तो विकास खंड है आठ सौ पच्चीस। नगर पंचायत कितनी है? नगर पंचायत, नगर पंचायत तो नगर पंचायत हैं चार सौ अड़तीस। ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत एक लाख छः हज़ार सात सौ चौहत्तर। और डाकघर, उत्तर प्रदेश में डाकघर कितने हैं? सत्रह हज़ार छः सौ सत्तर डाकघर हैं। ये उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ फैक्चुअल डाटा है। कैसा डाटा है? फैक्चुअल डाटा है जो आपको याद करना होगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके बाद कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के बारे में ही है, उत्तर प्रदेश के बारे में क्योंकि पढ़ रहे हैं तो उत्तर प्रदेश को चार आर्थिक जोन में बांटा गया है। कितने जोन में बांटा गया है? चार आर्थिक क्षेत्र में बांटा गया है। अब वो चार आर्थिक क्षेत्र कौन-कौन से हैं? एक तो है पूर्वी, दूसरा कौन सा है पश्चिमी, और तीसरा कौन सा है केंद्रीय, यानी सेंट्रल जो बीच का हिस्सा है, केंद्रीय भी इसे बोल सकते हैं, केंद्रीय। और चौथा है बुंदेलखंड। चौथा कौन सा है? बुंदेलखंड। बुंदेलखंडीय क्षेत्र है, वो चौथा क्षेत्र है, उत्तर प्रदेश का आर्थिक क्षेत्र है। इसके बाद में ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है। अब हम सीमाओं के बारे में अगर चर्चा करें, किसके बारे में चर्चा करें, यहाँ पर एक चीज़ और देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या, इसी को भी यहीं पर कवर करते हैं। तो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितनी है? उन्नीस करोड़, उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है। अगर पुरुष जनसंख्या की बात की जाए तो दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हजार पाँच सौ दस पुरुष हैं। वहीं अगर महिलाओं की बात की जाए, स्त्री की बात की जाए तो नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हजार आठ सौ इकतीस महिलाएं हैं। कितनी महिलाएं हैं? नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हजार आठ सौ इकतीस महिलाएं हैं।
इसके बाद में दशकीय जनसंख्या वृद्धि कितनी है? दशकीय जनसंख्या वृद्धि, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। दशकीय जनसंख्या वृद्धि वो कितनी है? बीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, बीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। इसके बाद में अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना है, जनसंख्या घनत्व कितना है, तो जनसंख्या घनत्व बताएंगे सर आठ सौ उनतीस है। और लिंगानुपात पूछ लिया जाए कि उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात कितना है, लिंगानुपात, लिंगानुपात तो बताइएगा सर नौ सौ बारह है। कितना है लिंगानुपात? नौ सौ बारह है। बाकी सारी चीज़ें आपको जो परिचय है, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें होनी चाहिए वो मैंने आपको बता दी है। अगर इसी परिचय में हम लोग एक चीज़ और देख लेते हैं, फैक्चुअल डाटा देखेंगे तो एक तरीके से, हालांकि वो हम क्लाइमेट में पढ़ेंगे, जो ग्रीष्म ऋतु होती है उत्तर प्रदेश में वो मार्च से जून तक होती है। कब होती है? ग्रीष्म ऋतु जो होती है उत्तर प्रदेश में वो कब होती है? ग्रीष्म ऋतु वो मार्च से जून में होती है, मार्च और जून में, मार्च से जून में। इसके बाद में जो शीत ऋतु होती है, शीत ऋतु कब होती है? ये अक्टूबर से फरवरी तक होती है। कब से कब तक होती है? अक्टूबर से फरवरी तक होती है। और इसके बाद में जो वर्षा ऋतु होती है, वर्षा ऋतु कब से कब तक होती है? जून के अंतिम सप्ताह से अक्टूबर तक। तो जून के अंतिम सप्ताह से, लास्ट वीक भी लिख लीजिएगा, लास्ट वीक से अक्टूबर तक होती है, अक्टूबर तक। तो ये क्या होती है? वर्षा ऋतु होती है। हालांकि इसके बारे में हम चर्चा बाद में करेंगे, जब हम मौसम के बारे में पढ़ेंगे तब इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो इतना आपको समझ में आया होगा कमेंट में बताइए। अगर आपको समझ में आया है तो जल्दी से कमेंट में बताइए। चैनल पर जो साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा जिससे वीडियो की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। एक और चीज़ है, इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर या टेलीग्राम ग्रुप पर और साथ ही साथ में एग्जाम वेब एप्लीकेशन पर प्रोवाइड कराई जाएगी। एग्जाम वेब एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, वहाँ पर आपको फ्री स्टडी मटेरियल में जाना होगा। हालांकि जैसे ही आप लोग उसमें लॉगिन करेंगे तो ऊपर एक आइकन दिखेगा जिसमें आपको दिखेगा यूट्यूब पीडीएफ, तो उस पर क्लिक करिएगा, डायरेक्ट आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे फ्री स्टडी मटेरियल पर। तो वहाँ से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सबसे पहले मिल जाएगी UPGK पीडीएफ map वाली, मैप पीडीएफ तो मिल जाएगी, तो आपको वहाँ से ये पीडीएफ मिल जाएगी, तो डाउनलोड कर लीजिएगा।
इसके बाद में उत्तर प्रदेश की सीमाओं के बारे में चर्चा करते हैं। किसके बारे में? उत्तर प्रदेश की सीमा, उत्तर प्रदेश की सीमा। तो किसके साथ सीमा साझा करता है उत्तर प्रदेश, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो पहले तो हम कुछ नॉर्मल फैक्ट जान लेते हैं, इसके बाद में हम समझेंगे कौन-कौन से जिले हैं जो सीमा साझा करते हैं। चलिए देखते हैं। मैंने आपको बताया था कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का जो सबसे उत्तरी जिला है वो कौन सा है? सहारनपुर। पश्चिमी जिला कौन सा है? शामली है। ये आपको जिला दिख रहे होंगे, ये कौन सा पश्चिमी जिला है? उत्तर प्रदेश का जो उत्तरी जिला है वो कौन सा है? सहारनपुर है और पश्चिमी जिला शामली है। वहीं अगर पूर्वी जिला की बात की जाए तो ये बलिया है और दक्षिणी जिला सोनभद्र या रॉबर्ट्सगंज है। दक्षिणी जिला कौन सा है? सोनभद्र या रॉबर्ट्सगंज, दोनों एक ही नाम है क्योंकि सोनभद्र जिला का नाम है, लेकिन इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? रॉबर्ट्सगंज में है। और जैसे फर्रुखाबाद, फर्रुखाबाद जिले का नाम है, लेकिन इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? फतेहगढ़ में पड़ता है। तो ऐसे कुछ चीज़ें हैं जिनके मुख्यालय के नाम से भी जाना जाता है। तो ये कौन सा है? ये दक्षिणी है। तो ये जो आपका सहारनपुर है ये कौन सा है? उत्तरी है, ये पूर्वी है, ये दक्षिणी है और ये पश्चिमी जिला है शामली। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो इसी हिसाब से, इसी हिसाब से कौन सी सीमा कहाँ साझा होती, कौन से राज्य के साथ उत्तर प्रदेश का जिला सीमा साझा करता है, इसके बारे में भी हम चर्चा करते हुए चलेंगे। लेकिन पहले कुछ फैक्ट देख लेते हैं। तो अगर उत्तर प्रदेश की सीमा की बात की जाए तो आठ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, एक केंद्र शासित प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है, केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश, और एक देश के साथ सीमा साझा करता है। किसके साथ सीमा साझा करता है? एक देश के साथ सीमा साझा करता है। इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं। हाँ जी, एक देश के साथ सीमा साझा करता है। चलिए जानते हैं सबसे पहले आठ राज्य, वो कौन-कौन से राज्य हैं। एक है हरियाणा, एक कौन सा है? हरियाणा है। दूसरा कौन सा है? हिमाचल प्रदेश है। कौन सा हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। इसके बाद में तीसरा राजस्थान, तीसरा कौन सा है? राजस्थान। चौथा कौन सा है? मध्य प्रदेश है। चौथा कौन सा है? मध्य प्रदेश है। छत्तीसगढ़ है इसके बाद, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद झारखंड, झारखंड, झारखंड के बाद बिहार, बिहार और उत्तराखंड और उत्तराखंड। तो ये कितने हैं? ये कुल आठ जिला, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और उत्तराखंड। ये आठ राज्य हैं जिनके साथ उत्तर प्रदेश सीमा साझा करता है। अब सर एक केंद्र शासित प्रदेश भी बता दीजिए कौन सा है, तो केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। कौन सा प्रदेश है? दिल्ली है। अब सर एक देश भी बता दीजिए कौन सा देश है जिसके साथ सीमा साझा करता है, तो वो है नेपाल। कौन सा है? नेपाल देश है जिसके साथ उत्तर प्रदेश सीमा साझा करता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी होगी, इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आपको याद रखना होगा। अब हम जान लेते हैं उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला किन रा-, किन राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। ये चीज़ बहुत ही ज़रूरी है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले तो हम उत्तरी सीमा की बात करते हैं। तो उत्तरी सीमा तीन, उत्तरी सीमा दो राज्य और एक देश के साथ बनाती है। कौन-कौन से दो राज्य हैं? हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। देश कौन सा है? नेपाल। देश कौन सा है? नेपाल है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसके बारे में? बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में। किसके बारे में चर्चा करेंगे? हिमाचल प्रदेश के बारे में। यहाँ पे आपको ये जो दिखेगा वो क्या दिखेगा? ये जो एरिया दिखेगा हिमाचल प्रदेश का एरिया दिखेगा। हिमाचल प्रदेश के साथ केवल एक जिला सीमा साझा करता है, वो कौन सा है? सहारनपुर है। कौन सा है? सहारनपुर है। एक जिला केवल हिमाचल प्रदेश के साथ केवल एक ही जिला है जो सीमा साझा करता है, वो है सहारनपुर। इसके बाद में उत्तराखंड। उत्तराखंड के साथ कितने जिला सीमा साझा करते हैं उत्तराखंड? तो पहले तो देख लीजिए उत्तराखंड कहाँ से, ये जो आपको पीलीभीत दिख रहा होगा तो ये जो एरिया पड़ता है ये उत्तराखंड का एरिया पड़ता है। उत्तराखंड, उत्तराखंड, उत्तराखंड के साथ कितने? सात जिला सीमा साझा करते हैं। कितने? सात जिला। अब वो सात जिला कौन कौन से हैं उत्तराखंड के साथ जो सीमा साझा करते हैं? एक तो है सहारनपुर, एक कौन सा है? सहारनपुर है पहला, ये पहला हो जाएगा। इसके बाद में मुजफ्फरनगर दूसरा हो जाएगा, दूसरा, ये तीसरा हो जाएगा, चौथा हो जाएगा, पांचवा हो जाएगा, छठा हो जाएगा और पीलीभीत सातवां हो जाएगा। कौन कौन से? सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत। रामपुर, बरेली और पीलीभीत। ये क्या है? ये सात जिले हैं जो उत्तराखंड के साथ सीमा साझा करते हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें नेपाल, तो नेपाल देखिए, नेपाल, नेपाल कहाँ से आपको देख-, देखने को मिलेगा? नेपाल मिलेगा ये जो थोड़ा सा एरिया महाराजगंज का एरिया है ना, जो ये, ये एरिया महाराजगंज, यहाँ से ये जो एरिया है ये नेपाल का एरिया है। कौन सा है? नेपाल। तो नेपाल के साथ कितने जिला? सात जिला सीमा साझा करते हैं। नेपाल के साथ कितने हैं? सात जिला हैं जो सीमा साझा करते हैं। एक कौन सा हो जाएगा? पहला हो जाएगा पीलीभीत, दूसरा कौन सा हो जाएगा? लखीमपुर खीरी, तीसरा कौन सा हो जाएगा? बहराइच हो जाएगा, तीसरा बहराइच। चौथा कौन सा हो जाएगा? चौथा ये श्रावस्ती, चौथा कौन सा हो जाएगा? श्रावस्ती हो जाएगा। और पांचवा हो जाएगा बलरामपुर। छठा कौन सा हो जाएगा? सिद्धार्थनगर। छठा कौन सा हो जाएगा? सिद्धार्थनगर या नौगढ़ भी कह सकते हैं, नौगढ़। और इसके बाद में ये जो सातवां जिला है ये कौन सा होगा? महाराजगंज सातवां जिला होगा। ये कौन सा है? सिद्धार्थनगर है, इसको याद रखिएगा। ये जो जिला है ये कौन सा है? सिद्धार्थनगर है, सिद्धार्थनगर। ये कौन सा है? ये आप लोग बताइएगा, श्रावस्ती है। कौन सा है? श्रावस्ती है। तो दोनों जिले आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद में बात आती है पूर्वी सीमा की। तो पूर्वी सीमा एक तो बिहार के साथ लगती है और एक लगती है झारखंड के साथ। तो बिहार देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं झारखंड। तो झारखंड के साथ केवल एक ही जो जिला है वो सीमा साझा करता है, वो कौन सा है? ये आपको दिखेगा सहारनपुर। ये झारखंड है, कौन सा है? झारखंड है, झारखंड। तो ये जो आपको दिख रहा है ना सहारनपुर, केवल एक जिला सीमा साझा करता है, वो कौन सा है? सहारनपुर है। सहारनपुर एक जिला सीमा साझा करता है, सॉरी सहारनपुर नहीं, सोनभद्र। कौन सा है? सोनभद्र है। झारखंड के साथ केवल एक जिला साझा करता है, वो कौन सा है? सोनभद्र है, सोनभद्र। इसके बाद में ये जो देखिए, ये कौन सा पूरा एरिया पड़ेगा? ये अब बिहार का पड़ेगा। ये जो एरिया पड़ेगा ये वाला, ये कौन सा पड़ेगा? ये बिहार का एरिया पड़ेगा, बिहार। तो बिहार के साथ कितना, कितने जिला सीमा साझा करते हैं? सात जिला सीमा साझा करते हैं बिहार के साथ। तो एक जो छो थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा महाराजगंज, पहला जिला आपको जो देखने को मिलेगा महाराजगंज। कैसे देखिए, इस जगह से देखिए, यहाँ से ये नेपाल है, ये थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा, ये यहाँ से समझिएगा, ये जो एरिया आपको दिख रहा है, जूम करिएगा, ये जो एरिया छोटा सा दिख रहा है ये कौन सा है? ये आपको महाराजगंज का एरिया देखने को मिलेगा। तो पहला जिला कौन सा बन जाता है? पहला जिला महाराजगंज और दूसरा जिला कुशीनगर। दूसरा जिला कौन सा हो जाएगा? कुशीनगर। तीसरा जिला कौन सा हो जाएगा? देवरिया हो जाएगा। चौथा जिला बलिया हो जाएगा। पांचवा जिला कौन सा हो जाएगा? गाजीपुर हो जाएगा।
और छठा जिला चंदौली हो जाएगा, सातवां जिला सोनभद्र हो जाएगा। तो ये सात जिला हैं जो किस किसके साथ सीमा साझा करते हैं? बिहार बिहार के साथ। इसके बाद में सबसे अधिक सीमा साझा करता है दक्षिणी सीमा, वो किसमें है? मध्य प्रदेश के साथ में दक्षिणी सीमा साझा करता है। तो एक बार हम इसमें देख लेते हैं, दक्षिणी सीमा में ही सबसे पहले किसको देख लेते हैं? छत्तीसगढ़ को। ये जो आपको दिखेगा, ये जो आपको एरिया दिखेंगे, ये एरिया, ये एरिया, ये कौन से दिखेंगे आपको? छत्तीसगढ़ के दिखेंगे। तो छत्तीसगढ़ के साथ कौन सा है? छत्तीसगढ़ के साथ एक जिला सीमा साझा करता है, वो कौन सा है? सोनभद्र है। बाकी ये आपको कौन सा देखने को मिलेगा? ये आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश का एरिया, जो कि यहाँ से, इस जगह से आपको जो आगरा का जो ये एरिया है, यहाँ पर लगभग आपको ये पूरा कौन सा देखने को मिलेगा? एमपी देखने को मिलेगा, मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। और मध्य प्रदेश के कितने? ग्यारह जिले सीमा साझा करते हैं, ग्यारह जिले। एक तो ये पहला कौन सा हो जाएगा? आगरा हो जाएगा। दूसरा कौन सा हो जाएगा? इटावा हो जाएगा। तीसरा कौन सा हो जाएगा? उरई या जालौन भी कह लीजिए, जालौन हो जाएगा। चौथा कौन सा हो जाएगा? झांसी हो जाएगा। पांचवा कौन सा हो जाएगा? ललितपुर हो जाएगा। छठा कौन सा हो जाएगा? महोबा हो जाएगा। सातवां बांदा हो जाएगा। आठवां चित्रकूट हो जाएगा। नौवां प्रयागराज, नौवां जिला। इसके बाद में मिर्जापुर दसवां और सोनभद्र ग्यारहवां जिला है। उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला, उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला ललितपुर जो मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है और एकमात्र ऐसा जिला है जो सबसे कम जिलों के साथ सीमा साझा करता है। मतलब केवल झांसी जिला के साथ सीमा साझा करता है, बाकी किसी अन्य जिले के साथ सीमा साझा नहीं करता है। बाकी आप कोई भी जिला देख लीजिए, वो दो या दो से अधिक जिलों के साथ सीमा साझा करते हैं, लेकिन ललितपुर एक ऐसा जिला है जो केवल एक जिले के साथ सीमा साझा करता है, वो भी कौन से जिला है? झांसी जिला के साथ सीमा साझा करता है। आपको मध्य प्रदेश में कितने? ग्यारह जिले देखने को मिलेंगे, छत्तीसगढ़ में एक जिला देखने को मिलेगा। इसके बाद हम बात करते हैं पश्चिमी सीमा की। तो पश्चिमी सीमा में देखिए, पश्चिमी सीमा में सबसे पहले हम बात करते हैं हरियाणा की। सबसे पहले किसकी बात करते हैं? हरियाणा। चलिए नीचे से देख लेते हैं, राजस्थान। राजस्थान में केवल दो जिला, एक कौन सा है? मथुरा, और दूसरा कौन सा है? आगरा। एक आगरा, दूसरा मथुरा। एक आगरा, दूसरा मथुरा। ये दो जिला हैं जो राजस्थान के साथ सीमा साझा करते हैं। किसके साथ सीमा साझा करते हैं? राजस्थान के साथ। ये क्या है? ये राजस्थान है, राजस्थान के साथ सीमा साझा करते हैं।
अब ये जो बचा हुआ है ये क्या है? हरियाणा है, हरियाणा। और यहीं पर आपको देखने को मिलेगा दिल्ली। क्या देखने को मिलेगा? दिल्ली देखने को मिलेगा। ये जो देखने को मिलेगा आपको दिल्ली देखने को मिलेगा, दिल्ली। तो राजस्थान के साथ कितने हैं? दो जिले हैं। दिल्ली के साथ, दिल्ली के साथ कितने जिले हैं? तो दिल्ली के साथ भी दो जिले हैं। कौन-कौन से? एक तो है नोएडा या गौतम बुद्ध नगर कह लीजिए, दूसरा कहिए गाजियाबाद। एक दिल्ली को यहाँ लिख लेंगे, दिल्ली। दिल्ली के साथ कौन-कौन से हैं? एक तो है गौतम बुद्ध नगर, एक कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर या नोएडा कह लीजिए, और दूसरा कौन सा है? गाजियाबाद। दूसरा कौन सा जिला है? गाजियाबाद है, जो दिल्ली के साथ सीमा साझा करता है। हरियाणा के साथ देखिए छह जिले सीमा साझा करते हैं। एक कौन सा है? सहारनपुर है। दूसरा कौन सा है? शामली है। तीसरा कौन सा है? बागपत है, ये तीसरा बागपत है। चौथा कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर है। चौथा कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर। यहाँ पर जो आपको ये दिल्ली दिख रहा होगा ना, ये दिल्ली, तो ये दिल्ली पूरा गाजियाबाद को कवर करता है, साथ में थोड़ा सा नोएडा को भी। तो गौतम बुद्ध नगर ये कौन सा है? ये है चौथा, गौतम बुद्ध नगर हरियाणा के लिए। और पांचवा कौन सा है? अलीगढ़ है, ये पांचवा है। और छठा कौन सा है? मथुरा है, ये छठा जिला है, ये छठा है, ये पांचवा है। तो इनको आप लोग नोट करेंगे, एक बार जल्दी से जल्दी सभी चीज़ों को नोट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे किसके बारे में? हिमाचल प्रदेश के बारे में। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, तो हिमाचल प्रदेश के कितने? एक जिला सीमा साझा करता है। कौन सा जिला है? सहारनपुर है, सहारनपुर। सबसे पहले हम कम वाले को देखते हैं, इसके बाद में देखेंगे झारखंड। झारखंड, झारखंड के साथ भी एक जिला सीमा साझा करता है, वो कौन सा है? सोनभद्र है, सोनभद्र। इसके बाद में छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के साथ भी एक जिला सीमा साझा करता है, वो कौन सा है? सोनभद्र है छत्तीसगढ़ के साथ। इसके बाद में दिल्ली, दिल्ली, दिल्ली के साथ दो जिला सीमा साझा करते हैं, एक तो गौतम बुद्ध नगर और दूसरा है गाजियाबाद। दूसरा कौन सा है? गाजियाबाद है। इसके बाद में राजस्थान, राजस्थान, राजस्थान के साथ कितने? दो जिला सीमा साझा करते हैं, एक तो मथुरा और दूसरा कौन सा है? आगरा है। दूसरा कौन सा है? आगरा है। इसके बाद में हरियाणा, हरियाणा कितने जिला? छह जिला सीमा साझा करता है। सहारनपुर, सहारनपुर, शामली, शामली, गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर, बागपत, अलीगढ़। याद रखिएगा हरियाणा के साथ गाजियाबाद नहीं सीमा साझा करता है, अलीगढ़ और मथुरा। इसके बाद में उत्तराखंड, उत्तराखंड के साथ सात जिला हैं। कौन कौन से? सहारनपुर, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत। और कौन सा है? पीलीभीत। इसके बाद में बिहार, बिहार के साथ भी सात जिला हैं। कौन कौन से हैं सात? महाराजगंज, महाराजगंज, कुशीनगर, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, चंदौली, सोनभद्र। इसके बाद में अब आता है नेपाल। नेपाल, नेपाल के साथ भी कितने हैं? सात जिला हैं। कौन कौन से? पीलीभीत, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, बहराइच, श्रावस्ती, श्रावस्ती, बलरामपुर, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। और कौन सा है? महाराजगंज। इसके बाद में लास्ट है मध्य प्रदेश। कितने ज़िले हैं? ग्यारह ज़िले। आगरा, आगरा, इटावा, जालौन, आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, झांसी, ललितपुर, ललितपुर, महोबा, महोबा, बांदा, कौन सा हो जाएगा? बांदा, चित्रकूट, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र। ये ग्यारह जिले किसके साथ हो जाएंगे? ये मध्य प्रदेश के साथ हो जाएंगे। तो ये सभी हैं, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन है इसका कि कौन सा जो राज्य है वो उत्तर प्रदेश के किन जिलों के साथ सीमा साझा कर रहा है। तो इसके बारे में हम पढ़े पढ़ रहे थे अभी तक। अब हम आगे जो अगला टॉपिक पढ़ेंगे उसको देखेंगे सबसे पहले कि अगला टॉपिक हमारा क्या रहने वाला है। तो अब हम कुछ और डिस्क्रिप्शन के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि जो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कुछ हम इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में समझते हैं, जो जहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछ लिए जाते हैं। फैक्ट देखिए, मध्य प्रदेश राज्य से तीनों तरफ से घिरा हुआ जिला कौन सा है? इसमें आप देखिएगा तो ये जो जिला है मध्य प्रदेश राज्य से तीनों तरफ से घिरा हुआ जिला है। कौन सा जिला है ये? ललितपुर है। ये ललितपुर जिला है, ये किससे? मध्य प्रदेश से तीनों तरफ से कौन है इसके? मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश से घिरा हुआ जिला है। इसके बाद में उत्तर प्रदेश से लगा सबसे लंबी सीमा वाला राज्य कौन सा है? तो देखिए यहाँ से और लगभग यहाँ तक ये पूरा सीमा किसके साथ है? मध्य प्रदेश के साथ सीमा बनाता है उत्तर प्रदेश। ये जो है किसके साथ बनाता है सीमा? मध्य प्रदेश के साथ सीमा बनाता है। तो सबसे लंबे किसके साथ सीमा साझा करता है उत्तर प्रदेश? मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है। उत्तर प्रदेश से लगा सबसे छोटी सीमा वाला राज्य यहाँ पे बिल्कुल जरा सा सीमा साझा करता है किसके साथ? हिमाचल प्रदेश के साथ सबसे छोटी सीमा। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले के सीमावर्ती राज्य, तो जो सहारनपुर जिला है और सोनभद्र जिला है, देखिए सहारनपुर कितने? तीन तीन राज्यों से सीमा साझा करता है सहारनपुर। एक तो हरियाणा है, सहारनपुर है, यह तीन राज्यों से, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड, हरियाणा और उत्तराखंड। तो इन तीन जिलों, तीन राज्यों के साथ सहारनपुर सीमा साझा करता है। जबकि सोनभद्र, ये जो जिला है सोनभद्र, ये चार राज्यों के साथ में, कितने राज्यों के साथ में? चार राज्यों के साथ में, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और, और कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा ये मध्य प्रदेश। चार राज्यों के साथ में सीमा साझा करता है सोनभद्र। उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक 11 जिलों को स्पर्श करने वाला कौन सा है? मध्य प्रदेश राज्य है। प्रदेश के सबसे कम जिलों जो एकमात्र झांसी को स्पर्श करता है वो कौन सा है? ललितपुर है। केवल एकमात्र जिला झांसी को ही स्पर्श करता है, बाकी किसी को भी स्पर्श नहीं करता है, केवल झांसी को स्पर्श करता है। इसके बाद में क्वेश्चन पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश किस देश के साथ सीमा साझा करता है, तो बताइएगा सर उत्तर प्रदेश किसके साथ सीमा साझा करता है? केवल नेपाल के साथ, नेपाल देश के साथ सीमा साझा करता है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब इसी में देखिए हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की जनगणना 2011 के बारे में। देखिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसीलिए हम इसको बता दे रहे हैं, जल्दी से जल्दी एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दिए दे रहे हैं। तो जनगणना की अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है, मैंने पहले स्टार्टिंग में ही इसके बारे में चर्चा की थी। तो उत्तर प्रदेश की जनगणना, हेडिंग क्या पड़ेगी? जनगणना, उत्तर प्रदेश की जनगणना, जनगणना 2011, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। तो उत्तर प्रदेश की, किसकी? उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? तो जनसंख्या कितनी है कुल? उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस जनसंख्या है कुल। लिंगानुपात कितना है उत्तर प्रदेश का? हालांकि ये सभी हम पहले ही बता चुके हैं, लेकिन आप लोग बताइएगा कि लिंगानुपात कितना है। 912 है। जनघनत्व इसके बारे में भी बताया था। जनघनत्व कितना है? जनघनत्व है आठ सौ उनतीस। दशकीय वृद्धि दर बीस दशमलव तीन प्रतिशत बताई थी। साक्षरता दर, यहाँ पर इसको नोट करेंगे, साक्षरता दर, साक्षरता दर कितनी है? सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत साक्षरता दर है। अनुसूचित जनजा अनुसूचित जाति की यानी एससी की जनसंख्या कितनी है? एससी की जनसंख्या कितनी है? चार करोड़ तेरह लाख सत्तावन हजार छः सौ आठ एससी की जनसंख्या है। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत कितना है? ये कितना प्रतिशत है? बीस दशमलव सात प्रतिशत लगभग माना जाता है। कितना माना जाता है? बीस दशमलव सात प्रतिशत कुल जनसंख्या में। इसके बाद में राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत कितना है? अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत एसटी का प्रतिशत कितना है? तो जीरो दशमलव छः प्रतिशत एसटी का प्रतिशत है। अगर इसी में किसमें अनुसूचित जनजाति यानी एसटी की जनसंख्या कितनी है, पूछ लिया जाए कि एसटी की जनसंख्या कितनी है, तो बताइए ग्यारह लाख चौंतीस हजार दो सौ तिहत्तर। कितनी जनसंख्या है? ग्यारह लाख चौंतीस हजार दो सौ तिहत्तर जनसंख्या है किसकी? एसटी की, जो जीरो दशमलव छः प्रतिशत है। इसी में अगर महिलाओं की बात की जाए कि महिलाएं कितनी हैं, पुरुष कितने हैं, मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं, तो मेल यानी पुरुष की संख्या है अट्ठावन पाँच लाख इक्यासी हज़ार तिरासी, पाँच लाख इक्यासी हज़ार तिरासी, ये कितना है? ये पुरुष की जनसंख्या है। वहीं अगर महिला की जनसंख्या की बात की जाए तो पाँच लाख तिरपन हज़ार एक सौ नब्बे महिला की जनसंख्या है। अगर यहाँ पर एससी की जनसंख्या में पूछा जाए कि सर एससी की जनसंख्या में पुरुष कितने हैं, पुरुष कितने हैं, महिलाएं कितनी हैं, तो पुरुष यहाँ पर कितने एससी की जनसंख्या में पुरुष पुरुष हैं दो करोड़ सोलह लाख छिहत्तर हजार नौ सौ पचहत्तर, इतने पुरुष हैं। महिलाएं कितनी हैं? एक करोड़ छियानवे लाख अस्सी हज़ार छः सौ तैंतीस महिलाएं हैं। ये कौन है? ये महिलाएं हैं। अगर साक्षरता दर की बात की जाए तो पुरुष साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर, पुरुष साक्षरता दर कितना है? सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है और महिला साक्षरता दर कितना है? सत्तावन दशमलव दो प्रतिशत है उत्तर प्रदेश का साक्षरता दर। उत्तर प्रदेश की ग्रामीण जनसंख्या के बारे में पूछा जाए, किसके बारे में पूछा जाए? ग्रामीण जनसंख्या के बारे में, तो बताइएगा सर पंद्रह करोड़ तिरपन लाख सत्रह हजार दो सौ अठहत्तर ग्रामीण जनसंख्या है। राज्य की कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? अगर प्रतिशत पूछ लिया जाए तो सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत है ग्रामीण जनसंख्या उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का। नगरीय जनसंख्या किसकी बात की जाए? नगरीय जनसंख्या की, तो बची हुई जनसंख्या नगरीय जनसंख्या है चार करोड़ चौवालीस लाख पचानवे हजार तिरसठ, ये कौन सी है? ये नगरीय जनसंख्या है। अगर प्रतिशत की बात की जाए तो बाईस दशमलव तीन प्रतिशत है नगरीय जनसंख्या, कितनी है? बाईस दशमलव तीन प्रतिशत। इसके बाद में अगर शिशु लिंगानुपात के बारे में पूछ लिया जाए, किसके बारे में पूछ लिया जाए? शिशु शिशु लिंगानुपात, तो शिशु लिंगानुपात कितना है? नौ सौ दो शिशु लिंगानुपात है। प्रति हजार बालकों पर बालिकाएं कितनी हैं? नौ सौ दो हैं। शिशु लिंगानुपात कितना है? नौ सौ दो है, ये चीज़ याद रखिएगा। इसके बाद में अगर धर्म के हिसाब से जनसंख्या या जनगणना देखी जाए तो हिंदू कितने पाए जाते हैं? तो हिंदू पाए जाते हैं पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह हजार छः सौ चौवन हिंदू जनसंख्या है, जो कि उन्यासी दशमलव सात तीन प्रतिशत है। हिंदू जनसंख्या कितनी है? उन्यासी दशमलव सात तीन प्रतिशत। वहीं मुस्लिम जनसंख्या की बात की जाए तो तीन करोड़ चौरासी लाख तिरासी हजार नौ सौ सड़सठ मुस्लिम जनसंख्या है, जो कि उन्नीस दशमलव दो छः प्रतिशत है उत्तर प्रदेश में कुल जनसंख्या का। सिख की बात की जाए और जैन की बात की जाए, ईसाई की बात की जाए और अन्य धर्मों और यानी बौद्ध धर्म या फिर अन्य धर्मों की बात की जाए तो जितने भी बचे हुए हैं तो ये क्या है, लगभग लगभग एक करोड़ के आसपास बचे हुए हैं। ये क्या हो जाएंगे? एक करोड़ से भी कम है, एक करोड़ से भी कम है, तो ये अन्य धर्म हो जाएंगे। जैसे कि जैन, जैन की अगर बात की जाए, जैन कितने हैं? तो जैन हो जाएंगे दो लाख तेरह हज़ार तेरह हज़ार दो सौ सड़सठ। बौद्ध कितने हो जाएंगे? बौद्ध उत्तर प्रदेश में बौद्ध हो जाएंगे दो लाख छः हज़ार दो सौ पचासी, छः हज़ार दो सौ पचासी। इसके बाद में ईसाई कितने हो जाएंगे? ईसाई ईसाई हो जाएंगे तीन लाख छप्पन हज़ार छप्पन हज़ार चार सौ अड़तालीस। सिख कितने हो जाएंगे? सिख सिख हो जाएंगे छः लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ सिख हो जाएंगे। हिंदू की अगर बात कर ली जाए तो हिंदू कितने हो जाएंगे? हिंदू हो जाएंगे पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह हज़ार छः सौ चौवन हिंदू हो जाएंगे। और मुस्लिम कितने हो जाएंगे? तीन करोड़ चौरासी लाख तिरासी हज़ार नौ सौ सड़सठ ये मुस्लिम जनसंख्या हो जाएगी उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या के हिसाब से हमने सारी चीज़ें देख ली हैं। इसके बाद में कुछ फैक्चुअल डाटा है जो आपको याद रखना होगा, जैसे कि सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर। इसको यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक साक्षरता दर वाला साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर है सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला। न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती। कौन सा है? श्रावस्ती है। तो इन चीज़ों को आप लोग एक काम करिए, नोट कर लीजिए, जल्दी जल्दी नोट करिए, जितना मैं बोलता जाऊं उतना आप लोग नोट कर लीजिए। सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला गौतम बुद्ध नगर, न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला जिला गौतम बुद्ध नगर, न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती, सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला जिला कानपुर नगर, न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती। राज्य की कुल जनसंख्या में सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला कौशाम्बी, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला इलाहाबाद प्रयागराज, जो आज के नाम में प्रयागराज के नाम से जाना जाता है, न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला महोबा, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला जौनपुर, न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला गौतम बुद्ध नगर, सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला गाजियाबाद, न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला ललितपुर, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत वाला जिला गाजियाबाद, राज्य की कुल जनसंख्या में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला सोनभद्र, न्यूनतम नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत वाला जिला श्रावस्ती, राज्य की कुल जनसंख्या में न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला बागपत, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला गौतम बुद्ध नगर, न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला जिला कानपुर नगर, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला प्रयागराज, न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला गौतम बुद्ध नगर। सर्वाधिक बार न्यूनतम वैधानिक नगरों की संख्या वाले जिला क्रमशः कौन से हैं? बदायूं और श्रावस्ती हैं। सर्वाधिक ग्रामीण प्रतिशतता वाला जिला श्रावस्ती, न्यूनतम ग्रामीण प्रतिशतता वाला जिला गाजियाबाद, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला गाजियाबाद, न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला जिला श्रावस्ती, सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला सीतापुर, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला बागपत।
सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या वाला जिला इलाहाबाद, सर्वाधिक महिला जनसंख्या वाला जिला, जिला इलाहाबाद, सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला बलरामपुर, न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला जिला बागपत, सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता दर वाला जिला औरैया, न्यूनतम ग्रामीण साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती, सर्वाधिक ग्रामीण शिशु लिंगानुपात वाला जिला बलरामपुर, न्यूनतम ग्रामीण शिशु लिंगानुपात वाला जिला गौतम बुद्ध नगर और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला सोनभद्र, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाला जिला बागपत। तो ये सभी क्या हैं, आपको कुछ फैक्ट हैं याद रखने होंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप जनगणना के क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करके आएंगे तो यहीं से आपसे पूछे जाएंगे और यहाँ से आपको सॉल्व करना होगा। इसके बाद में अब हम बात करते हैं कुछ अन्य चीज़ों के बारे में। अन्य चीज़ें जैसे 18वीं विधानसभा के बारे में अगर चर्चा की जाए, किसके बारे में? 18वीं विधानसभा के बारे में। तो 18वीं विधानसभा में, विधानसभा में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, विधानसभा में निर्वाचित महिला सदस्य, निर्वाचित, निर्वाचित महिला सदस्य, महिला सदस्यों की संख्या कितनी है? ये है सैंतालीस। कितनी है? सैंतालीस। अगर लोकसभा की बात की जाए तो 80 सीटें हैं उत्तर प्रदेश में। राज्यसभा की बात की जाए तो 31 सीटें हैं उत्तर प्रदेश में। कितनी सीटें हैं? 31 सीटें हैं। पहले कितनी थी? 33 सीटें हुआ करती थी, अब 31 सीटें हैं। उत्तर प्रदेश विधान परिषद का गठन कब हुआ था? उत्तर प्रदेश विधान परिषद का गठन कब हुआ था? 1937 में उत्तर प्रदेश विधान परिषद का गठन हुआ था। टोटल सीटें कितनी हैं यहाँ पर? टोटल विधान परिषद, सॉरी, विधानसभा में टोटल सीटें कितनी हैं? यहाँ पर 403 हैं। उत्तर प्रदेश में टोटल सीटें कितनी हैं विधानसभा में? 403 हैं। और नवंबर 2000 में, नवंबर 2000 में यहाँ पर कितनी सीटें हुआ करती थी? 425 सीटें हुआ करती थी। तो बाकी सीटें जब नवंबर 2000 के बाद में उत्तराखंड का गठन होता है, उत्तर प्रदेश से कटकर उत्तराखंड नया राज्य बनता है, तब वहां पर कुछ सीटें चली जाती हैं। तो चार सौ, चार सौ तीन सीटें उत्तर प्रदेश में हैं, लेकिन नवंबर 2000 से पहले कितनी सीटें हुआ करती थी? 425 सीटें हुआ करती थी। विधानसभा में आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? अगर विधानसभा में आरक्षित सीटों की संख्या बात की जाए, आरक्षित, तो आरक्षित सीटों की संख्या जो है वो कितनी है? 86 आरक्षित सीटों की जनसंख्या है, 84 जिसमें एससी की हैं और 2 किसकी हैं? 2 एसटी की हैं। 2 किसकी हैं? 2 एसटी की, यानी शेड्यूल्ड ट्राइब्स की हैं। इसके बाद में उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? प्रयागराज में उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय स्थित है। उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? प्रयागराज में स्थित है। अठारह में उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय की इलाहाबाद में स्थापना होती है। कब होती है? अठारह में। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जन जिला कौन सा है? यहाँ पर 12 सीटें हैं प्रयागराज में। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है? प्रयागराज है, जिसमें 12 सीटें हैं। और सबसे कम विधानसभा सीटों वाले जिले कौन से हैं? एक तो हो जाएगा श्रावस्ती हो जाएगा, महोबा हो जाएगा, चित्रकूट हो जाएगा, ललितपुर हो जाएगा, हमीरपुर हो जाएगा। यहाँ पर दो दो सीटें हैं विधानसभा की। कितनी सीटें हैं? दो दो सीटें हैं। औद्योगिक न्यायाधिकरण कहाँ कहाँ पर है? प्रयागराज, आगरा, मेरठ, लखनऊ, गोरखपुर, कानपुर। औद्योगिक, कोई इंडस्ट्रियल न्यायाधिकरण की बात की जाए, औद्योगिक न्यायाधिकरण की बात की जाए, यानी इंडस्ट्रियल ज्यूरिसडिक्शन की बात की जाए, तो वो छह जगह पर है। कहाँ कहाँ पर है? एक तो प्रयागराज में है, आगरा में है, मेरठ में है, लखनऊ में है और गोरखपुर में है और कानपुर में है। इन छह जगह पर इंडस्ट्रियल ज्यूरिसडिक्शन है, यानी औद्योगिक न्यायाधिकरण कहाँ पर है? इन छह जगह पर है। प्रयागराज, आगरा, मेरठ, लखनऊ, गोरखपुर और कानपुर। प्रयागराज, आगरा, मेरठ, लखनऊ, गोरखपुर, कानपुर, इन छह जगह पर औद्योगिक न्यायाधिकरण है। बाकी अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम टेलीग्राम की लिंक, साथ ही साथ में एप्लीकेशन की लिंक दी गई है। एप्लीकेशन से आप इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं? एप्लीकेशन से। चलिए अगला देखते हैं, अगला टॉपिक क्या आएगा इसी में। अगला टॉपिक कुछ इंफॉर्मेशन बेस्ड टॉपिक है ये भी, इसको भी देख ही लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल का नाम बताइए, प्रथम राज्यपाल का नाम, तो उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल का नाम क्या है? सरोजनी नायडू। क्या नाम है? सरोजनी नायडू उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल का नाम है। और प्रथम मुख्यमंत्री कौन है, यानी सीएम कौन थे? पंडित गोविंद बल्लभ पंत। कौन थे? पंडित गोविंद बल्लभ पंत, ये प्रथम मुख्यमंत्री थे। कहाँ के? उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे। लोकसभा अध्यक्ष, सॉरी लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा अध्यक्ष। अगर विधानसभा अध्यक्ष की बात की जाए तो विधानसभा के अध्यक्ष, लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष, लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन। पुरुषोत्तम दास टंडन। आप लोग सुनिएगा, सुनने में ज़्यादा ध्यान लगाइएगा। पुरुषोत्तम दास टंडन ये लोग जो लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा के पहले अध्यक्ष थे। वहीं बात की जाए विधान परिषद के पहले सभापति, सभापति ये कौन थे? तो ये थे चंद्रभाल, चंद्रभाल। इसके बाद में पहली महिला मुख्यमंत्री, पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी, सुचेता कृपलानी पहली महिला मुख्यमंत्री। पहली बार प्रेसिडेंट रूल यानी राष्ट्रपति शासन, प्रेसिडेंट रूल पहली बार कब लगा था? राष्ट्रपति शासन कब लगा था? 25 फरवरी 1968 से 26 फरवरी, 26 फरवरी 1969 तक पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था। विधानसभा का गठन कब हुआ था? कौन सा गठन, किसका गठन? विधानसभा का गठन, विधानसभा का गठन कब हुआ था? गठन तो विधानसभा का गठन हुआ है 8 मार्च 1952 में। प्रदेश की प्रथम डाक सेवा, प्रदेश की, प्रदेश की प्रथम डाक सेवा, प्रदेश की प्रथम डाक सेवा कहाँ से कहाँ तक? नैनी से प्रयागराज तक, नैनी से प्रयागराज तक, प्रयागराज तक, प्रयागराज तक। कब? 1911 में। और यही देश की पहली थी। कौन सी थी? देश की पहली डाक सेवा भी कौन सी थी? नैनी से प्रयागराज तक थी। पहली डाक से, डाक सेवा नैनी से प्रयागराज, देश की पहली और प्रदेश की भी पहली। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी होगी। चलिए इसके बाद में कुछ और इन्फॉर्मेशन देखते हैं। इंफॉर्मेशन के तौर पे ही देखेंगे, प्रदेश के जो 18 मंडल हैं, मंडल 18 मंडल, हालांकि आप लोग कंप्लीट UPGK का कोर्स आप ले सकते हैं, हमारे एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। केवल उनचास रुपये में आपको कंप्लीट UPGK पढ़ाया गया है। वहाँ पर कंप्लीट UPGK आपको उनचास रुपये में मिलेगा, जिसमें बिल्कुल डिटेल से मैंने क्लासेस ली हैं, सभी चीज़ों को अच्छे से बताया है। आपको वहाँ पर उनचास रुपये में मिल जाएगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और इस कोर्स में ज्वाइन हो जाइए अधिक जानकारी के लिए और UP Special को बहुत ही विस्तार पूर्वक पढ़ने के लिए। यहाँ पर हम चर्चा क्या करने वाले हैं, मंडल के बारे में। तो मंडल देखिए, केवल नाम देख लीजिए कौन-कौन से मंडल है, बाकी अगर जिला आप लोग याद करेंगे इतना डीपली नहीं पूछा जाएगा, और इतना डीपली पूछा भी जाएगा तो लेकिन टाइम नहीं है। बाकी आप लोग डीपी, डीपली एक बार देख लीजिए, आपको नोट्स प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। देखिए 18 मंडल हैं, कौन कितने मंडल हैं? 18 मंडल हैं, जिसमें से 18 मंडल के अगर नाम पूछे जाएं अठारह मंडल। नाम पूछे जाएं बताइएगा आप लोग। लखनऊ, आजमगढ़, आजमगढ़, कानपुर, कानपुर, आगरा, मिर्जापुर, मिर्जापुर, चित्रकूट, चित्रकूट, अलीगढ़, अलीगढ़, सहारनपुर, सहारनपुर, गोरखपुर, गोरखपुर, मेरठ, देवीपाटन, देवीपाटन, अयोध्या, बस्ती, बरेली, झांसी, प्रयागराज, प्रयागराज, वाराणसी और मुरादाबाद और मुरादाबाद। ये अठारह मंडल हैं। कितने मंडल हैं? अठारह मंडल हैं। अब इनको अगर आप लोग देखिएगा तो लखनऊ मंडल में, यहाँ पर कुछ चीज़ों को नोट करिएगा। लखनऊ मंडल में कितने ज़िले आ जाते हैं? छः ज़िले आ जाते हैं। हरदोई, लखनऊ, सीतापुर, उन्नाव, रायबरेली, लखीमपुर खीरी। आजमगढ़ मंडल में तीन ज़िले आते हैं। कितने ज़िले आते हैं? तीन ज़िले, आजमगढ़, बलिया, मऊ। कानपुर मंडल में कितने ज़िले आते हैं? छः ज़िले आते हैं। औरैया, इटावा, फर्रुखाबाद, कानपुर देहात, कन-, कानपुर नगर, का-, कन्नौज। आगरा में देखिए, आगरा में चार ज़िले आते हैं। कौन कौन से? आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, मथुरा। आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, मथुरा। इसके बाद मिर्ज़ापुर में देखिए, मिर्ज़ापुर में आपको तीन ज़िले देखने को मिलेंगे, भदोही, मिर्ज़ापुर, सोनभद्र। चित्रकूट में आपको चार ज़िले देखने को मिलेंगे, बांदा, चित्रकूट, हमीरपुर, महोबा। अलीगढ़ में भी आपको चार ज़िले देखने को मिलेंगे, अलीगढ़ में अलीगढ़, एटा, हाथरस, कासगंज। सहारनपुर में आपको तीन ज़िले देखने को मिलेंगे, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, शामली। गोरखपुर में आपको चार ज़िले देखने को मिलेंगे, कौन-कौन से? देवरिया, गोरखपुर, कुशीनगर, महाराजगंज। मेरठ में आपको छः ज़िले देखने को मिलेंगे, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, मेरठ, हापुड़, गाजियाबाद, बुलंदशहर। देवीपाटन मंडल में आपको कितने?
चार जिले देखने को मिलेंगे। कौन कौन से? बहराइच, बलरामपुर, गोंडा, श्रावस्ती। अयोध्या मंडल में आपको पांच जिले देखने को मिलेंगे, अंबेडकर नगर, बाराबंकी, अयोध्या, सुल्तानपुर, अमेठी। बस्ती में आपको तीन जिले देखने को मिलेंगे, बस्ती, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर। बरेली में आपको चार जिले देखने को मिलेंगे, बदायूं, पीलीभीत, बरेली, शाहजहांपुर। झांसी में भी आपको तीन जिले देखने को मिलेंगे, जालौन, झांसी, ललितपुर। जालौन, झांसी, ललितपुर। प्रयागराज मंडल में भी आपको चार जिले देखने को मिलेंगे, प्रयागराज, कौशाम्बी, फतेहपुर, प्रतापगढ़। वाराणसी मंडल में आपको चार जिले देखने को मिलेंगे, चंदौली, जौनपुर, वाराणसी, गाजीपुर। इसके बाद में मुरादाबाद में आपको पांच जिले देखने को मिलेंगे, मुरादाबाद, रामपुर, अमरोहा, बिजनौर, संभल। ये पांच जिले आपको मुरादाबाद में देखने को मिलेंगे। अब देखिए क्या निकल के आ रहा निष्कर्ष कि जो सबसे बड़े मंडल हैं वो कौन-कौन से हैं, छह जिले वाले हैं। एक तो हो जाएगा लखनऊ, एक हो जाएगा मेरठ, और लखनऊ और मेरठ ये सबसे बड़े मंडल हैं। सबसे कम जिलों वाले मंडल आजमगढ़ हो जाएगा, मिर्जापुर हो जाएगा, सहारनपुर हो जाएगा और बस्ती हो जाएगा, झांसी हो जाएगा। ये सबसे कम जिलों वाले मंडल हैं। तो इस चीज़ को भी आप लोग याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश के भौतिक विभाग के बारे में। तो उत्तर प्रदेश का जो भौतिक विभाग है इसको समझिएगा, समझेंगे, इसको समझने का प्रयत्न करिए। तो ये जो एरिया है, ये जो एरिया है, ये एरिया, ये कौन सा एरिया है? ये एरिया आपको दिख रहा है भाबर एवं तराई का क्षेत्र है। ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये कौन सा है? ये भी कलर ठीक नहीं है, हल्का कलर लेते हैं। ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये कौन सा है? भाबर एवं तराई का क्षेत्र। ये उत्तर प्रदेश का जो ऊपर वाला एरिया है ये कौन सा है? भाबर एवं तराई का क्षेत्र। भाबर एवं तराई का क्षेत्र, तराई का क्षेत्र। इसके बाद में नीचे वाला एरिया, ये एरिया, एक मिनट, इसको ऐसे ही नोट करेंगे।
ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये कौन सा है? दक्षिण का, दक्षिण का पठारी प्रदेश, पठारी प्रदेश। और ये जो बीच का एरिया आपको दिख रहा है, ये वाला एरिया बीच वाला, ये है गंगा यमुना का मैदान, गंगा यमुना का मैदान। ये कौन सा है? गंगा यमुना का मैदान है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी होगी। क्या रखनी होगी? ये चीज़ें भौतिक विभाग में आपको याद रखनी होगी। तो देखिए भाबर एवं तराई के क्षेत्र में, भाबर का क्षेत्र क्या कहलाता है? कंकड़ पत्थर से निर्मित पर्वतीय भूभाग है। वो क्या है? भाबर का क्षेत्र है। कौन कौन से जिले आ जाते हैं भाबर के क्षेत्र में? भाबर के क्षेत्र को क्या कहते हैं? कंकड़ पत्थर से निर्मित भूभाग को, कंकड़ पत्थर से निर्मित भूभाग को, कंकड़ पत्थर से निर्मित भूभाग, ये क्या कहलाएगा? भाबर का क्षेत्र कहलाएगा। और इसकी जो विशेषताएं हैं वो क्या हैं कि पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ने पर, इस डायरेक्शन में बढ़ने पर इसकी जो चौड़ाई है, पूर्व की ओर बढ़ने पर इसकी जो चौड़ाई है वो चौड़ाई में इसकी कमी आती है। मतलब क्या है कि अगर पहले ये मान लीजिए यहाँ से इतना चल रहा है, अब इसकी कमी ऐसे आती जाएगी आती जाएगी, ला, लास्ट में इस तरीके से कमी आ जाएगी, चौड़ाई में कमी आ जाती है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद में इसका जो विस्तार है वो कहाँ कहाँ माना जाता है? बिजनौर, सहारनपुर, पीलीभीत, शाहजहाँपुर, लखीमपुर खीरी, ये जितने ज़िले दिए गए ऊपर वाले जो भी ज़िले दिए गए इन ज़िलों में इनका विस्तार माना जाता है। अब यहीं अगर तराई के क्षेत्र की बात करें तो तराई का क्षेत्र किसे कहते हैं? तराई का क्षेत्र, तराई का क्षेत्र होता है जो महीन अवसादों से निर्मित होता है, महीन अवसादों से निर्मित होता है। किससे निर्मित होता है? महीन अवसादों से निर्मित मिट्टी को तराई के क्षेत्र कहते हैं, या निर्मित क्षेत्र को तराई का क्षेत्र कहते हैं। इसका जो एरिया है, विस्तार है, वो भी लगभग लगभग वही माना जाता है। सहारनपुर, बिजनौर, बरेली से लेकर महाराजगंज, देवरिया आदि जिलों से संबंधित माना जाता है। लेकिन तराई के भाबर का जो क्षेत्र होता है इसमें नदियां लुप्त हो जाती हैं। नदियां कैसी हो जाती हैं? लुप्त हो जाती हैं, मतलब दिखना बंद हो जाती हैं। जबकि तराई के क्षेत्र में कहीं ना कहीं आपको नदियां नजर आना स्टार्ट हो जाएंगी। गन्ना, गेहूं, जूट आदि फसलों के लिए तराई का क्षेत्र बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। घने जंगल और लंबे हाथी घासों से ढका हुआ क्षेत्र माना जाता है। भूमि सुधार कार्यों के कारण चौड़ाई में कमी हुई, जिससे उपजाऊ भूमि किसानों को प्राप्त होना प्रारंभ हो जाती है तराई के क्षेत्र में।
वहीं अगर बात की जाए गंगा यमुना के मैदान के बारे में तो इसका जो विस्तार है गंगा यमुना का, गंगा यमुना का विस्तार है वो लगभग माना जाता है 500 किलोमीटर। कितना माना जाता है? 500 किलोमीटर। इसकी ये लंबी लंबाई मानी जाती है 500 किलोमीटर। वहीं अगर चौड़ाई की बात की जाए तो 80 किलोमीटर इसकी चौड़ाई मानी जाती है। इसके बाद में गंगा का मध्य मैदानी प्रदेश, जिसमें उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, बिजनौर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, मथुरा, आगरा, मैनपुरी, बदायूं, एटा, मुरादाबाद और बरेली ऐसे विभिन्न जिले हैं जो गंगा के मध्य मैदानी प्रदेश में आते हैं। अगर गंगा के पूर्वी मैदानी प्रदेश की बात की जाए तो वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, आजमगढ़, बलिया, मिर्जापुर, सोनभद्र, भदोही जिला। मतलब जो यहाँ से आप देख लीजिए कि वाराणसी जो इस एरिया से आप जब देखेंगे इस एरिया से, तो ये सब क्या है, ये आपको पूर्वी देखने को मिलेगा, पूर्वी मैदान। ये क्या देखने को मिलेगा? ये आपको पूर्वी मैदान देखने को मिलेगा। जबकि ये कौन सा देखने को मिलेगा? मध्य मैदानी और ये ऊपरी मैदान, ये ऊपरी मैदान, ये मध्य मैदान। ये गंगा का यमुना, गंगा यमुना का मैदान भी तीन भागों में विभाजित है, इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद में दक्षिण का पठारी प्रदेश, जो दक्षिण का पठारी प्रदेश है इसका जो क्षेत्रफल है वो 45,200 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल माना जाता है। इसका क्या माना जाता है? एरिया माना जाता है। इसकी जो सीमाएं हैं, पूर्व में केन नदी पर, पश्चिम में बेतवा नदी पर, बेतवा और पाहुज नदी पर, उत्तर गंगा, उत्तर में गंगा तथा यमुना नदी पर और दक्षिण में विंध्य पर्वत से इसका, इसकी सीमाएं लगी हैं। कैसे लगी हैं? पूर्व में, जो इस वाले पॉइंट को नोट करेंगे, पूर्व में, पूर्व में केन नदी पर, केन नदी पर सीमाएं की बात हो रही है, केन नदी पर, केन नदी पर, और पश्चिम में, पश्चिम में बेतवा नदी, बेतवा नदी, बेतवा नदी और पाहुज नदी, बेतवा नदी और पाहुज नदी। उत्तर में, उत्तर में गंगा और यमुना नदी, गंगा यमुना नदी, नदी और दक्षिण में, दक्षिण में विंध्य पर्वत, दक्षिण में क्या है? विंध्य पर्वत से इसकी सीमाएं बनी हुई हैं। अगर इसमें सम्मिलित क्षेत्र की बात की जाए तो सम्मिलित क्षेत्र में बुंदेलखंड और बघेलखंड, बुंदेलखंड और बघेलखंड दोनों के क्षेत्र आ जाते हैं, दोनों के क्षेत्र देखने को आपको मिल जाएंगे। इसकी अगर सामान्य ऊंचाई की बात की जाए, ऊंचाई की बात की जाए तो ऊंचाई कितनी है? 300 मीटर लगभग सामान्य ऊंचाई है, लेकिन कुछ स्थानों पर इसकी ऊंचाई 450 मीटर है। कौन-कौन से? जो कुछ और कहीं-कहीं पर आपको जैसे कैमूर रेंज में कैमूर और सोनकर की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर 600 मीटर में की भी ऊंचाई देखने को आपको मिल जाएगी। कहाँ पर? कैमूर और सोनकर में। कैमूर और सोनकर में आपको 600 मीटर की भी ऊंचाई देखने को मिल जाएगी। तो ये इसकी विशेषता है। अब वहीं पर अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की जलवायु के बारे में, किसके बारे में चर्चा करते हैं? उत्तर प्रदेश की जलवायु के बारे में। उत्तर प्रदेश की जलवायु के बारे में। तो जलवायु, जलवायु के बारे में देखिए तीन आपको याद रखनी होगी। कौन-कौन सी? सबसे पहले तो आपको ये पता होना कि उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है, आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश, आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश की जलवायु यहाँ पर देखने को मिलेगी, जिसमें तराई क्षेत्र में एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी सेंटीमीटर अधिकतम वर्षा हो जाती है और 120 से 180 सेंटीमीटर अधिकतम वर्षा हो जाती है, और पूर्वी उत्तर प्रदेश में 100 से 120 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है। जबकि जो साधारण, साधारण आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश हैं वहाँ पर 80 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है। जलवायु की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में तीन ऋतुएं मुख्यतः पाई जाती हैं। कौन-कौन सी तीन ऋतुएं हैं? एक तो शीत ऋतु है, शीत ऋतु, शीत ऋतु, एक वर्षा ऋतु है और एक ग्रीष्म ऋतु है। एक कौन सी है? ग्रीष्म ऋतु है। तो तीन ऋतुएं उत्तर प्रदेश में पाई जाती हैं। कौन-कौन सी? शीत ऋतु, वर्षा ऋतु, ग्रीष्म ऋतु। शीत ऋतु, वर्षा ऋतु और ग्रीष्म ऋतु, तीन ऋतुएं पाई जाती हैं। कोपेन के अनुसार उत्तर प्रदेश में जलवायु का शुष्क शीत वाला मानसूनी प्रकार सी डब्ल्यू जी मिलता है, जबकि थॉर्नवेट के अनुसार C W, C V W मिलता है, अर्थात समशीतोष्ण उपार्द्र, समशीतोष्ण उपार्द्र जलवायु का विस्तार मिलता है किसके? थॉर्नथ्वेट के अनुसार। अगर हम बात करें एक एक ऋतु के बारे में, तो सबसे पहले हम बात करते हैं शीत ऋतु के बारे में। तो शीत ऋतु उत्तर प्रदेश में कब से कब तक? अक्टूबर से फरवरी तक पाई जाती है। कब से कब तक? अक्टूबर से फरवरी तक पाई जाती है। सर्वाधिक ठंडे महीने की अगर बात की जाए शीत ऋतु में तो जनवरी, जनवरी सबसे, जनवरी के महीने में सबसे ज़्यादा ठंड उत्तर प्रदेश में पड़ती है। वहीं अगर उत्तर प्रदेश में शीत ऋतु में वर्षा की बात की जाए तो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में 7 से 10 सेंटीमीटर लगभग वर्षा हो जाती है, जबकि उत्तर पश्चिमी से आने वाले चक्रवातों के कारण इनकी जो औसत संख्या होती है वो 3 से 5 के मध्य होती है। चक्रवात की जो औसत संख्या कितनी होती है? 3 से 5 के मध्य होती है शीत ऋतु में। तापमान, अधिकतम तापमान शीत ऋतु में कितना पाया जाता है? 28.3 डिग्री सेल्सियस, जबकि न्यूनतम तापमान 13.3 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान पाया जाता है। वहीं अगर वर्षा ऋतु की बात की जाए किसकी बात की जाए? वर्षा ऋतु की बात है। तो जून के अंतिम सप्ताह से स्टार्ट होती है और अक्टूबर तक चलती है। कब से? जून से अक्टूबर तक चलती है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो वर्षा होती है वो कौन से महीना में होती है? जुलाई और अगस्त में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, जुलाई और अगस्त में। अधिकतम तापमान 32 से 34 डिग्री सेल्सियस पाया जाता है, 32 से 34 डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान। और न्यूनतम तापमान कितना पाया जाता है? 25 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान पाया जाता है। वर्षा की मात्रा प्रदेश के संपूर्ण वर्षा का लगभग 60% वर्षा उत्तर प्रदेश में अगस्त माह में होती है। कब होती है? उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश में अगस्त माह में होती है। अधिकांश मानसूनी वर्षा बंगाल की खाड़ी शाखा से प्राप्त होती है, बंगाल की खाड़ी की शाखा से प्राप्त होती है। ग्रीष्म ऋतु की बात की जाए अगर तो ग्रीष्म ऋतु मार्च से जून तक चलती है। कब से कब तक? मार्च से जून तक चलती है। और अधिकतम गर्मी सबसे ज़्यादा कहाँ पर पड़ती है? झांसी व आगरा में। झांसी व आगरा जिला में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है। सबसे कम गर्मी कहाँ पर पड़ती है? बरेली जिला में सबसे कम गर्मी पड़ती है, बरेली जिला में सबसे कम गर्मी पड़ती है। और लू किसे कहते हैं? ग्रीष्म ऋतु में पश्चिम की ओर से चलने वाली जो शुष्क एवं गर्म हवाएं होती हैं उनको ही हम प्यार से लू बोलते हैं, और प्यार से और ग्रामीण भाषा में। ग्रीष्म ऋतु में कुछ स्थानों पर अधिकतम तापमान कितना रहता है? सैंतालीस डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान रहता है। और औसत तापमान अगर आपको आपसे पूछा जाए तो 36 से उनतालीस डिग्री सेल्सियस ये एवरेज टेम्परेचर है। ये कैसा है? एवरेज टेम्परेचर है, क्योंकि कुछ जगह पर सैंतालीस डिग्री सेल्सियस भी टेम्परेचर होता है। बुंदेलखंड क्षेत्र में सर्वाधिक औसत तापमान होता है और कारण क्या है? क्योंकि कर्क रेखा की निकटता इसका कारण है। कर्क रेखा यहाँ से बिल्कुल पास से ही निकलती है। इसके बाद में सर्वाधिक रिकॉर्ड तापमान मई और जून महीने में देखने को मिलेगा। मई जून में आपको सर्वाधिक गर्मी देखने को मिलेगी, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद में उत्तर प्रदेश की मिट्टियों के बारे में चर्चा करते हैं। उत्तर प्रदेश की मिट्टियाँ, वैसे तो उत्तर प्रदेश में काफ़ी मिट्टियाँ पाई जाती हैं, लेकिन हम उत्तर प्रदेश में कुछ विभिन्न प्रकार की मिट्टियों के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे खादर मिट्टी। किसके बारे में जानेंगे? खादर मिट्टी के बारे में जानेंगे। खादर मिट्टी, खादर मिट्टी देखिए, इसकी जो उर्वरता होती है वो बांगर की अपेक्षा अधिक मात्रा में उर्वर शक्ति होती है। सॉरी, पहले एक काम करते हैं, बांगर मिट्टी के बारे में जानते हैं, क्योंकि तब ज़्यादा आपको समझ में आएगा। कुछ मिट्टियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले बांगर मिट्टी, बांगर मिट्टी और खादर मिट्टी, इन दोनों के बारे में जानते हैं। बांगर मिट्टी और खादर मिट्टी।
तो जो बांगर मिट्टी होती है, किसकी? जो बांगर मिट्टी होती है, इनकी जो, इनमें जो खनिज प्रचुरता पाई जाती है वो सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा फास्फोरस, फास्फोरस और चूना, चूना देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको कमी मिलेगी किसकी? नाइट्रोजन, पोटास, जीवांश आदि पदार्थों की कमी मिलेगी। और उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में बांगर मिट्टी को दिया गया नाम है बांगर मिट्टी, जो पूर्वी भाग में बांगर मिट्टी को ही बोला जाता है। इसके बाद में बांगर मिट्टी के अन्य नाम कौन-कौन से हैं? अगर अन्य नाम की बात की जाए, अन्य नाम, तो अन्य नाम कौन-कौन से आ जाएंगे? अन्य नाम आ जाएंगे दोमट मिट्टी, दोमट मिट्टी भी इसी को बोलते हैं, मटियार मिट्टी बोलते हैं, बलुई मिट्टी बोलते हैं। कौन सी मिट्टी बोलते हैं? बलुई मिट्टी बोलते हैं। और पुरानी जलोढ़, पुरानी जलोढ़ मिट्टी भी बोलते हैं, पुरानी जलोढ़ मिट्टी। और उपरहार मिट्टी भी बोलते हैं, उपरहार मिट्टी भी बोलते हैं किसको? बांगर मिट्टी को। अगर वहीं खादर मिट्टी की बात की जाए तो इसको नवीन जलोढ़, इसको क्या बोलेंगे? नवीन जलोढ़ मिट्टी बोलेंगे, नवीन जलोढ़ मिट्टी। और कछारी मिट्टी बोलेंगे, कछारी मिट्टी, कछारी मिट्टी, सिल्ट मिट्टी, सिल्ट बलुआ मिट्टी, बलुआ। और मटियार दोमट, मटियार दोमट मिट्टी भी बोलते हैं। इसके बाद में इसका जो विस्तार है, दोमट खादर मिट्टी का जो विस्तार है नदियों के बाढ़ वाले मैदान में ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसका जो विस्तार है वो कहाँ पर देखने को मिलेगा? नदियों के बाढ़ वाले मैदान में, नदियों के बाढ़ वाले मैदान में, बाढ़ वाले मैदान में देखने को मिलेगा। इसके बाद में खनिज उपलब्धता की बात की जाए तो यहाँ पर चूना, पोटास, मैग्नीशियम जीवांशों की अधिकता पाई जाती है। चूना, पोटास, पोटास और जीवांशों की अधिकता यहाँ पर पाई जाती है, जो खादर मिट्टी होती है। और इसकी जो विशेषता होती है वो हल्के रंग वाली छिद्रयुक्त तथा महीन कड़ों वाली ये मिट्टी होती है। कैसी मिट्टी होती है? इसका, इस मिट्टी का जो रंग होता है वो कैसा होता है? हल्का होता है, रंग हल्का होता है, छिद्रयुक्त मिट्टी होती है। कैसी मिट्टी होती है? छिद्रयुक्त मिट्टी होती है। तो ये खादर और बांगर मिट्टी हो गई। इसके बाद में और भी मिट्टी आ जाती हैं, जैसे कौन कौन सी मिट्टी है? जलोढ़ मृदाएं आ जाती हैं, कैल्शियम युक्त मृदाएं आ जाती हैं, मध्यकाली मृदाएं आ जाती हैं, मिश्रित लाल एवं काली मृदा आ जाती है, बुंदेलखंडीय मृदा आ जाती है। बुंदेलखंडीय जो मृदा होती है उसका अन्य नाम पड़वा होता है, परवा भी कहते हैं, माड़ भी कहते हैं, राकर भी कहते हैं। राकर, पड़वा, मार, ये बुंदेलखंड मिट्टी हुई होती है। इसके बाद में लाल मिट्टी, लाल मिट्टी देखिए, लाल मिट्टी का जो अन्य नाम है, लाल मिट्टी को कौन कौन से अन्य नाम जाने जाते हैं? फिलहाल तो अन्य नाम नहीं, लाल मिट्टी को तो लाली मिट्टी के नाम से जाना जाता है। लाल मिट्टी में जो कमी पाई जाती है वो नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। और यहाँ पर लाल मिट्टी में सबसे ज़्यादा जो फसल उगाई जाती है वो गेहूँ, चना और दलहन की फसलें उगाई जाती हैं। लाल मिट्टी कहाँ पर सबसे ज़्यादा? मिर्जापुर, सोनभद्र आदि जिलों में लाल मिट्टी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। और इसका जो निर्माण होता है वो बालू में लाल शैलों के अपक्षय के द्वारा किया जाता है लाल मिट्टी का निर्माण। बुंदेलखंडीय मृदा के बारे में तो जान ही लिया, तो उत्तर प्रदेश के दक्षिण पठार की मिट्टियां हैं वो बुंदेलखंडीय मृदाएं कहलाती हैं। इनके जो अन्य नाम है वो पड़वा है, राकर है, माड़ है और भोटा मृदा, भोटा मृदा भी कहते हैं इसको। इसके बाद में उत्तर प्रदेश की प्राकृतिक जनजातियां, सॉरी प्राकृतिक वनस्पतियां। तो प्रथम वन नीति कब आई थी? उत्तर प्रदेश में जो प्रथम वन नीति है, वन नीति वो कब आई थी? प्रथम वन नीति आई थी वर्ष उन्नीस सौ बावन में। वर्ष उन्नीस सौ बावन में पहली वन नीति आई थी। और द्वितीय वन नीति कब आई थी? द्वितीय वन नीति, द्वितीय वन नीति ये आई थी वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में आई थी। उत्तर प्रदेश का वन नीति का संचालन कब से हुआ था? उन्नीस सौ अट्ठानवे से वन नीति का संचालन होना प्रारंभ हो गया था। राज्य वन नीति कब आई थी? दो हज़ार सत्रह में राज्य वन नीति आई थी। और ये किसके स्थान पर? उन्नीस सौ अट्ठानवे की वन नीति के स्थान पर लाई गई थी। हालांकि ये चीज़ें हम बाद में भी डिस्कस करें, कर, पहले ही डिस्कस कर चुके हैं इन सभी चीज़ों के बारे में। तो जिनके बारे में हमने डिस्कस नहीं किया है उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के वन्य जीव विहार के बारे में। किसके बारे में देख लेते हैं? वन्य जीव विहार के बारे में उत्तर प्रदेश के। उत्तर प्रदेश के वन्य जीव विहार। उत्तर प्रदेश में कितने वन्य जीव विहार हैं? ग्यारह वन्य जीव विहार हैं। कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले देखिए, ललितपुर में महावीर स्वामी वन्यजीव विहार। ललितपुर में कौन सा है? महावीर स्वामी वन्यजीव विहार। यहाँ पर कौन सा है? महावीर। एक काम करते हैं, इसकी जो पीडीएफ है, अगली पीडीएफ जहाँ पर मैंने एक बार क्लास ली थी और कुछ रीजन की वजह से वो क्लास अपलोड नहीं हो पाई थी, उसमें चीज़ें देख लेते हैं, जल्दी जल्दी रिवीजन कर लेते हैं। देखिए ये जो पीडीएफ है इसको भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, टेंशन मत लीजिए इसकी। हाँ जी देखिए, हस्तिनापुर वन्यजीव विहार उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना होती है। जो देखिए ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर, ये मिलेगा आपको मुजफ्फरनगर, मेरठ, बिजनौर यहाँ पर और मुरादाबाद, इन जगहों पर हस्तिनापुर वन्यजीव विहार देखने को मिलेगा। इसके बाद में लखीमपुर खीरी में किशनपुर वन्यजीव विहार, जिसकी स्थापना 1972 में हुई है। और इसके बाद में कतरनिया घाट वन्यजीव विहार 1976 में इसकी स्थापना होती है, ये बहराइच में देखने को मिलेगा। इसके बाद में सोहेलेवा वन्यजीव विहार जो बलरामपुर, गोंडा, श्रावस्ती में देखने को मिलेगा। इसके बाद में सुहागी बरवा वन्यजीव विहार उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना होती है, ये महाराजगंज में देखने को मिलेगा। इसके बाद में कछुआ वन्यजीव विहार हो गया, कछुआ वन्यजीव विहार ये आपको वाराणसी में देखने को मिलेगा। इसके बाद में उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना होती है। चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में होती है, ये आपको चंदौली में देखने को मिलेगा। इसके बाद में मिर्जापुर और सोनभद्र में आपको कैमूर वन्यजीव विहार देखने को मिलेगा, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में होती है। और रानीपुर वन्यजीव विहार ये आपको बांदा में देखने को मिलेगा, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सतहत्तर में होती है। ललितपुर में महावीर स्वामी वन्यजीव विहार उन्नीस सौ सत्तर में इसकी स्थापना होती है। और आगरा और इटावा में दो जगह पर इनके दोनों बॉर्डर पे आपको देखने को मिलेगा राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में होती है। ये कुल ग्यारह वन्यजीव विहार हैं। कितने वन्यजीव विहार हैं? ग्यारह। अब हम पक्षी विहार के बारे में चर्चा करते हैं, जिनकी संख्या कितनी है? चौदह है। पक्षी विहार के बारे में जनसंख्या कितनी है? चौदह है। तो यहाँ से देखते हैं, गौतम बुद्ध नगर में ओखला पक्षी विहार उन्नीस सौ नब्बे में, शेखा झील अलीगढ़ में उन दो हज़ार सोलह में, पटना जो कि सबसे छोटा पक्षी विहार है उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना हुई थी। और आगरा और इटावा में सूर सरोवर पक्षी विहार उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना होती है। इसके बाद में महोबा में विजय सागर पक्षी विहार उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना होती है। और रायबरेली में देखिए समसपुर आपको उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना होती है, रायबरेली में देखने को मिलेगा। और प्रतापगढ़ में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार दो हज़ार तीन में इसकी स्थापना होती है। बलिया में आपको जयप्रकाश नारायण या फिर सुरहा ताल के नाम से भी जाना जाता है, उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापना हुई है। और इसके बाद में पार्वती अरंगा, यहाँ से देखेंगे समन पक्षी विहार आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? मैनपुरी में देखने को मिलेगा। कहाँ पर? मैनपुरी में आपको समन पक्षी विहार देखने को मिलेगा। इसके बाद में लाख बहोसी, ये आपको देखिए कन्नौज में देखने को मिलेगा लाख बहोसी पक्षी विहार उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना होती है। हरदोई में आपको सांडी पक्षी विहार उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नाव में आपको शहीद चंद्रशेखर पक्षी विहार उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना होती है। पार्वती अरंगा आपको देखने को मिलेगा गोंडा में। संत कबीर नगर में, ये देखिए संत कबीर नगर है, बखीरा पक्षी विहार उन्नीस सौ अस्सी में इसकी स्थापना होती है, ये आपको देखने को मिलेगा। बाकी ये उत्तर प्रदेश की नदियां हैं जिनके बारे में हमें पढ़ना है।
देखिए उत्तर प्रदेश की नदियाँ ये आपको यमुना देख, देखने को मिल रही होगी। तो यमुना ये निकल के आ रही है और ये सीधे बॉर्डर बनाते हुए और हरियाणा होते हुए, दिल्ली होते हुए ऐसे फिर से इंटर करेगी उत्तर प्रदेश में और जाकर सीधा जो प्रयागराज है, प्रयागराज से संगम बनाएगी। किसके साथ? गंगा नदी के साथ, गंगा नदी के साथ। और गंगा नदी और रामगंगा नदी कन्नौज में आकर मिल जाएंगी। कहाँ पर मिल जाएंगी? कन्नौज में आकर मिल जाएंगी। इसके बाद में शारदा नदी आएगी और ये सीतापुर में देखिए आपको घाघरा नदी से मिलेगी। इसके बाद में गोमती नदी, गोमती नदी जाकर सीधा ये आपको मिलेगी यहाँ प-, ये गोमती नदी आ जाएगी। गोमती नदी ये भी गंगा नदी के साथ संगम बना लेगी जाकर। शारदा नदी घाघरा नदी के साथ मिलकर ये भी बलिया के साइड बाद में पहुंचकर, बलिया के, बलिया से थोड़ा सा बिहार में पहुंचकर ये गंगा नदी के साथ में मिल जाती है। राप्ती नदी घाघरा नदी के साथ मिल जाती है और नारायणी नदी ये भी घाघरा नदी के साथ मिल जाती है। इसके बाद में दक्षिण भारत की नदियों में चंबल नदी है, इसके बाद में सिंध नदी है, ये सब यमुना नदी से मिलती हैं। बेतवा नदी, केन नदी ये भी यमुना नदी से मिलती है। और इसके बाद में जो टोंस नदी है ये गंगा यमुना के संगम के बाद गंगा नदी से मिलती है। इसके बाद में सोन नदी ये और रिहंद नदी, सोन नदी निकलती है और रिहंद नदी जाकर सीधे सोन नदी में मिलती है और बाद में जाकर ये आगे बढ़ जाती है। इसके बाद में देखिए गंगा नदी देखिए 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है, यमुना नदी की 1376 है, शारदा नदी की 350 किलोमीटर है, रामगंगा की 596 है, सरयू की 1080 है, गंडक की 630 किलोमीटर है, राप्ती की 640 है, गोमती की 900 किलोमीटर है, वरुणा की 100 किलोमीटर है, सही की 563 किलोमीटर है, चंबल की कितनी है 1051 किलोमीटर, बेतवा नदी की 590 किलोमीटर, केन की 427 किलोमीटर, सोन नदी की 784 किलोमीटर, सिंध नदी की 416 किलोमीटर। इसके बाद में उत्तर प्रदेश की कुछ प्रमुख झीलें हैं जिनके बारे में हमें चर्चा करना है। एक शुक्रताल झील है, सेखा झील है, गौर झील है, फुलहर झील है, बड़ाताल झील है और दहार या भिजवाना झील है, चित्तौर झील है, प्रयागराज प्रयाग झील है, सीताकुंड एवं वक्रकुंड है, चक्रकुंड, केरला झील, दखन झील, साम रामगढ़ झील। तो ये सभी आपको map के माध्यम से दी गई हैं, इन सभी को आप लोग याद कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और रामसर स्थल, रामसर स्थल उत्तर प्रदेश में कितने हैं? 10 हैं। इन सभी दसों स्थलों के बारे में आप लोग रट लीजिए, ये जरूर पूछे जाएंगे। एक तो ये देखिए हैदरपुर राम, हैदरपुर आर्द्र भूमि जो कि आपको मुजफ्फरनगर बिजनौर में देखने को मिलेगा। बुलंदशहर में ऊपरी गंगा नदी का ब्रजघाट जो मोरोरा तक है फैला हुआ है उसको देखने को मिलेगा। समन पक्षी विहार जो कि मैनपुरी में ये भी रामसर स्थल में आता है। सांडी पक्षी विहार जो कि हरदोई में ये भी रामसर स्थल में आता है। पार्वती रंगा गोंडा में ये भी रामसर स्थल में आता है। इसके बाद बखीरा पक्षी विहार जो कि संत कबीर नगर में है ये भी रामसर स्थल में आता है।
रायबरेली में समसपुर पक्षी विहार और उन्नाव में नवाबगंज पक्षी विहार और इटावा में सरसई नागर पक्षी विहार और सूर सरोवर है आगरा में। ये सभी राम रामसर स्थल हैं। प्रमुख बांध की बात की जाए तो झांसी में कुछ प्रमुख बांध है, परीक्षा बांध, माता टीला बांध और सुकमा टुकमा बांध। ये किस नदी पर है? बेतवा नदी पर हैं। ललितपुर में देखिए जामनी बांध है, जामनी नदी पर, रोहिणी बांध है, रोहिणी नदी पर, शहजाद बांध है, शहजाद नदी पर, गोविंद सागर बांध है, शहजाद नदी पर, सजनाम बांध है, सजनाम नदी पर, राजघाट बांध है, बेतवा नदी पर। इसके बाद में सोनभद्र में देखिए कन्हर बांध है और चंदौली में चंद्रप्रभा बांध है और मुस्खंड बांध है, कर्मनासा नदी पर, ये दोनों बांध हैं। चंद्रप्रभा चंद्रप्रभा नदी पर है। इसके बाद वाराणसी में अरहौरा गराई बांध है। इसके बाद में अगर मिर्जापुर की बात करें तो सिरसी बांध, जिरगु बांध, अहरौरा बांध, मेजा बांध, ये सब क्या है? महरो जो मेजा बांध है वो बेलन नदी पर, अहरौरा बांध गराई नदी पर, जिरगो बांध जिरगो नदी पर, सरसी बांध बखेर नदी पर हैं। तो ये सभी क्या है? कुछ प्रमुख बांध हैं। चलिए आज के सेशन के लिए बस इतना ही रखते हैं। मिलेंगे ऐसे ही एक शानदार सेशन में जिसमें हम UPGK को कंप्लीट फिनिश कर देंगे और बस उसके बाद आपको कोई पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद मिलेंगे अगले सेशन में। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे App को इंस्टॉल कर सकते हैं। App में आपको सभी प्रकार के कोर्सेस मिल जाएंगे, बहुत ही कम कॉस्ट में कोर्स मिलेंगे। जैसे कि UPGK का कोर्स आपको मात्र उनचास रुपये में मिल जाएगा, बहुत ही कम कॉस्ट कॉस्ट का है। आपको सभी पीडीएफ आपको बहुत ही अच्छे ढंग से तैयार की गई पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड की जाएंगी। इस वीडियो की पीडीएफ भी आपको एप्लीकेशन पर ही प्रोवाइड की जाएगी, तो एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल कर लिए। वहाँ से आप इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी गई, वहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। सभी लोग।